और यहाँ पर भी आप राजस्थान में और एमपी में दोनों जगह आप कई सीटों पर बिल्कुल मार्जिन आप बहुत कम देखोगे। कहीं 100 वोट से विजय मिलेगी, कहीं 100 वोट से हार मिलेगी, या कैसे ये ये सब देखने को मिलेगा।
यानी इस हिसाब से कांग्रेस को 59 से 69 के बीच में सीटें मिलेंगी, BJP को 127 से 137 के बीच में, अन्य दो से छः। यानी कि जो आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी जो ये कह रही है कि विकल्प अब राजस्थान ने चुन लिया है,
तो कांग्रेस की भी 45 परसेंट वोटर हैं और BJP की भी 45 परसेंट वोटर हैं, और बीएसपी के दो परसेंट है और अन्य के आठ परसेंट है। अब अन्य जो आठ परसेंट है और बीएसपी के जो दो परसेंट है, ये बीएसपी तो आप ये मान के चलिए कि BJP की तरफ जाएगा।
वो कहाँ जाएगा?
तो
News World India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण।
और मैं हूं हरीश असवाल।
पांच राज्यों में अगले महीने विधानसभा चुनाव होने हैं, चाहे वो राजस्थान की बात कर लें, मध्य प्रदेश की बात कर लें, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम। लेकिन सबसे ज्यादा जो फोकस है पार्टियों का वो है राजस्थान और मध्य प्रदेश पर। लेकिन अगर आंकड़ों की हम बात करें या सर्वे की हम बात करें तो उलटफेर देखा जा रहा है। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, लेकिन यहाँ पर BJP की सरकार बनती हुई नजर आ रही है। अगर मध्य प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ पर BJP की सरकार है, लेकिन कांग्रेस की सरकार बनती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे में क्या ये मान लिया जाए जो ये अभी ओपिनियंस आ रहे हैं, जो पोल्स आ रहे हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है या आगे बदलाव हो सकता है?
काजोल, इसमें आगे बदलाव भी हो सकता है, पर जहाँ तक मध्य प्रदेश और राजस्थान की बात करें तो मध्य प्रदेश में जिस तरह से आपको उलटफेर देखने को मिलेगा और वहाँ पर देखने को मिलेगा कांग्रेस काफ़ी मजबूत हुई है। वो कारण ये है कि आप जिस तरह से अपना मैनिफेस्टो लाते हैं, मैनिफेस्टो में आपने जो जो वादे आपने किए थे वो कहीं पूरे होते हुए नज़र नहीं आए। इसी तरह से कांग्रेस की सरकार राजस्थान में थी, राजस्थान में मैनिफेस्टो में कुछ वादे उन्होंने पूरे किए पर बड़ी देरी से। 2018 में सरकार बनी थी, 2018 में सरकार बनने के बाद उन्होंने कई घोषणाएं जो उन्होंने कहा था कि 10 दिन के अंदर हम ऐसा कर देंगे, किसान कर्जा मुफ्त माफ़ कर देंगे, वो आज तक नहीं हुआ। आप देखेंगे तो कई कई सौ करोड़ रुपए का कर्जा आज भी किसानों के ऊपर है वहाँ पर। बेरोजगारी भत्ते की बात की गई थी, 2022 में जाके लागू करा इन्होंने। लड़कियों को मुफ्त शिक्षा की बात की थी, 2028, 2018 में बात की थी, 2022 में जाके पूरा किया। और परीक्षार्थियों के लिए 2022 में जाके इन्होंने कहा था कि हम मुफ्त उनको एग्जामिनेशन सेंटर तक, वो भी इन्होंने 2022 में जाके पूरा किया। तो और बुज़ुर्गों की बात की थी, पिचहत्तर साल तक के बुज़ुर्गों के लिए साढ़े सात सौ रुपये और उससे ज़्यादा की उम्र के लिए आपके हज़ार रुपये की इन्होंने बात की, जो कि अब जाके इन्होंने घोषणा की है 2023 में जाके।
तो कहीं ना कहीं आपने मैनिफेस्टो को, पिछली बारी का मैनिफेस्टो को इस बारी के मैनिफेस्टो से मैच करने के लिए कि हमने वादे पूरे किए, पाँच साल में आपने कुछ नहीं किया, आपने पिछले एक साल में और कुछ तो आप 2023 में जाके घोषणाएं की है, तो एक तरह से लोगों के साथ खिलवाड़ ही किया है। तो इस
तो यानी जो समीकरण बैठ रहे हैं ये मुख्य कारण है कि इन्होंने घोषणाएं पूरी करने में समय लगा दिया है, और क्योंकि ये चुनावी सीज़न चल रहा है तो चुनावी सीज़न में कि सरकार हमारी बने, इस वजह से आप इसे जल्दी जल्दी लागू करने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल यही हुआ है। और मैं वैसे बता दूं कि अभी अभी कई कई ऐसी चीज़ें हैं जैसे किसान किसानों और असंगठित मजदूरों के लिए कल्याण बोर्ड जो होना था वो अभी मंजूरी दी है, अभी तुरंत अभी मंजूरी मिली है 2023 में। मेरा कहने का मतलब ये है कि जब देखिए उलटफेर क्यों हो रहा है, सरकार के जब सरकार बनती है उस टाइम के जो वादे मैनिफेस्टो जो होता है उसको आपको बहुत जल्द पूरा करना चाहिए ताकि आप आगे के कार्यक्रम जो हैं आपके उनके ऊपर काम कर सकें। पर क्या हुआ कि सरकार बनाते हुए वादे की सरकार मतलब किसानों का कर्जा हम 10 दिन के अंदर माफ़ कर देंगे, आप पूरे पाँच साल में नहीं कर पाए। तो इस तरह के जो आप फेक कमिटमेंट्स जो कर देते हैं, उन फेक कमिटमेंट्स का नतीजा है कि आपकी राजस्थान में आपके आपके अगेंस्ट में जा रहा है आज सारा कुछ। आपने भला ही जो जो आपने छः पाँच छः वादे किए, पाँच छः वादों में से पाँच पे चार पे आपने मोहर लगाई कि हमने किए, पर हुए तो अभी भी नहीं है वो। एक तरह से आपने कमिटमेंट किया है और कमिटमेंट पे एक और कमिटमेंट आपने आज कर दिया कि मतलब 2018 में जो कमिटमेंट किया था कि आप 2022-23 में जाके आप पूरा करने की बात कर रहे हो, ज़मीन पे नहीं उतरा अभी तक।
ठीक है, तो ये जो आपने समझाने की कोशिश की अभी इससे समझ में आता है कि ये सिर्फ चुनावी वादे आपके होते हैं। तो जिस स्थिति की हम बात कर रहे हैं कि दोनों ही जगह पर उल्टा एक समीकरण बन रहा है, राजस्थान मध्य प्रदेश, तो क्या हम ये समझ लें कि जनता पूरी तरह से समझदार हो चुकी है? चाहे आप जितने भी मैनिफेस्टो ले जाइए और जितने भी आप वादे कर लीजिए, अगर आप धरातल पर समय रहते चीज़ों को नहीं करेंगे तो जनता आपको निकाल बाहर फेंकेगी, चाहे वो BJP हो चाहे वो कांग्रेस हो।
बिल्कुल काजोल, उसमें क्या है कि देखिए जनता बहुत अच्छे से मतलब जितने मर्जी वादे कर लो, जनता का एक बहुत अच्छा स्टैंड है कि पाँच साल तुम्हें देखेंगे, पाँच साल दूसरे को देखेंगे। और जहाँ रिपीट होने की अगर इनके अंदर पार्टियों के अंदर यह आ जाए कि हमें रिपीट करना है तो वादे भी हमें पहले पूरे करने पड़ेंगे। तो वादे इनके जो हैं वो लेट से जहाँ पर भी हुए हैं। अब मैं बोलूँगा कि उत्तराखंड में रिपीट हुई थी सरकार, वहाँ पर भी कांटे की टक्कर थी, किसी की भी गवर्नमेंट आ सकती थी, कांटे की टक्कर थी और कांटे की टक्कर पर सीटें मिली भी हैं। और यहाँ पर भी आप राजस्थान में और एमपी में दोनों जगह आप कई सीटों पर बिल्कुल मार्जिन आप बहुत कम देखोगे, कहीं सौ वोट से विजय मिलेगी, कहीं सौ वोट से हार मिलेगी, या कैसे ये ये सब देखने को मिलेगा।
यानी जो ओपिनियन पोल्स दिखा रहा है, जो सी वोटर जो हमारा होता है, जो ग्राउंड ज़ीरो पर होता है, वो बिल्कुल सही सटीक बैठ रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो अंतर है, देखिए अगर मैं राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान में कुल 200 सीटें हैं।
जी। हम्म।
वोटिंग परसेंट की मैं बात करूं तो कांग्रेस को यहाँ बयालीस प्रतिशत दिखा रहे हैं, BJP को सैंतालीस प्रतिशत और अन्य को ग्यारह प्रतिशत। यानी इस हिसाब से कांग्रेस को 59 से 69 के बीच में सीटें मिलेंगी, BJP को 127 से 137 के बीच में, अन्य दो से छः। यानी कि जो आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी जो ये कह रही है कि विकल्प अब राजस्थान ने चुन लिया है, क्योंकि उसके मैनिफेस्टो में वही गारंटी है जो वो मध्य प्रदेश में दे रही है, जो वो छत्तीसगढ़ में दे रही है और जो वो राजस्थान में दे रही है। लेकिन जब अन्य में 203 सीटें आ रही हैं तो फिर ये तो आम आदमी पार्टी भी कहीं नजर नहीं आ रही है।
आम आदमी पार्टी का कहीं नज़र आना अभी संभव भी नहीं है। उन्होंने दो जगह उनकी गवर्नमेंट ज़रूर बन गई है, पर मैं कहूँगा कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी का जो चरित्र है वो सिर्फ कमिटमेंट वाला चरित्र है उनका। ये कमिटमेंट तो आप उनसे कुछ भी करवा लो। आज तक मैं समझता हूँ दिल्ली में वो कमिटमेंट पूरे नहीं हुए, पंजाब में वो कमिटमेंट पूरे नहीं हुए। जहाँ इन्होंने पंजाब के अंदर भी कहा था कि हम नशा मुक्त कर देंगे, आज तक क्या हुआ? नशा मुक्त हो गया पंजाब? नहीं हुआ। कई कई ऐसे कमिटमेंट, उस तरह कमिटमेंट वाली पार्टी है कि कमिट तो कुछ भी करवा लो, तो उनको बाकी जगह सीरियसली लोग नहीं लेते। बट हाँ, इनके दो से छः सीटें अगर इनकी आती हैं तो कहीं ना कहीं ये कांग्रेस के ऊपर, इसकी वोट के ऊपर सेंध लगाते हुए नजर आएंगे, जिसका फ़ायदा BJP को मिलेगा।
तो अगर इससे उल्टा हो जाए, अगर आम आदमी पार्टी, क्योंकि अगर गठबंधन है लोकसभा चुनाव के लिए, अगर राजस्थान में आम आदमी पार्टी की एक या दो तीन सीटें आती हैं विधानसभा चुनाव में, अगर उस गठबंधन को देखकर ये विचार विमर्श कर ले वहां जाए तो BJP डाउन हो सकती है।
नहीं, मैं राजस्थान मार्जिन बहुत है ना।
हम्म।
अगर आप सर्वे का देखोगे तो एक सौ BJP की एक सौ सत्ताईस से एक सौ सैंतीस सीटों के लगभग आपने बताया जिस तरह से, और कांग्रेस के पास जो सीटें आ रही है फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी नाइन आ रही है, तो दो चार सीटों से कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं राजस्थान में। तो राजस्थान में मेरे हिसाब से क्लियर आप BJP गवर्नमेंट बनती हुई नज़र, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर बनती हुई नज़र आ रही है।
BJP गवर्नमेंट है, ठीक है। और इधर मध्य प्रदेश का जिक्र मैं करूं तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस को एक सौ तेरह से एक सौ पच्चीस सीटें और BJP को एक सौ चार से एक सौ सोलह सीटें दिखाई दे रही है। यहाँ बीएसपी को दो सीटें मिलती हुई नजर आ रही है, अन्य को तीन सीटें। समाजवादी पार्टी की लड़ाई इस वक्त हुई है,
बिल्कुल समाजवादी समाजवादी कांग्रेस की तरफ ही जाएगी। जैसे कि अखिलेश ने कहा है कि अगर हमारी एक दो सीटें भी निकलती हैं, तीन सीटें भी निकलती हैं, तो हमारा समर्थन कांग्रेस को ही रहेगा, गठबंधन के हिसाब से वो उनको ही समर्थन करेंगे। तो जैसे मैंने कहा कि आपको उत्तराखंड में यही यही कांटे की टक्कर जो आज मध्य प्रदेश में दिखाई दे रही है, यही कांटे की टक्कर थी वहाँ पर भी। वहाँ पर भी स्थिति ऐसी थी कि पैंतीस से चालीस सीटों पर कांग्रेस दिखाई दे रही थी और तीस से पैंतीस सीटों पर आपको BJP दिखाई दे रही थी। और इसी तरह का समीकरण बनते हुए कि पहले आपकी BJP गवर्नमेंट थी तो कांग्रेस की तरफ पलड़ा लोगों का भारी था कि अब की बार हमें बदलाव चाहिए। यही बदलाव आपको एमपी में भी नज़र आ रहा है। आपको जिस तरह से दिख रहा है कि एमपी में भी कहीं ना कहीं पे यही तरह, पर आप मैं देखेंगे कि एमपी के अंदर आप सीटों को लेके बात करें तो कांग्रेस की भी पैंतालीस परसेंट वोटर हैं और BJP की भी पैंतालीस परसेंट वोटर हैं और बीएसपी के दो परसेंट है और अन्य के आठ परसेंट है। अब अन्य जो आठ परसेंट है और बीएसपी के जो दो परसेंट है, ये बीएसपी तो आप ये मान के चलिए कि BJP की तरफ जाएगा, तो BJP सैंतालीस पे पहुंच जाती है।
वो कहाँ जाएगा?
और अन्य जो आठ है, मैं अन्य को मैं फिर बोलूं, अन्य को अपनी तरफ करने में BJP काफ़ी,
और उसकी नीति को किसी से छिपी नहीं है BJP की नीति कि अगर एक आध परसेंट से ऊपर नीचे हो रहा है तो खींच तान के वो।
हाँ बिल्कुल। तो मध्य प्रदेश में कांटे की टक्कर मिलेगी, राजस्थान में आपको कांटे की टक्कर नहीं मिलेगी। राजस्थान में क्लियर कट आपको BJP की गवर्नमेंट बनती हुई नजर आ रही है। मध्य प्रदेश के अंदर आपको कांटे की टक्कर मिलेगी और शायद लास्ट में कुछ उलटफेर भी होते हुए नजर आ सकते।
अच्छा ठीक है, यहाँ मध्य प्रदेश और राजस्थान का हम जिक्र कर रहे हैं, सब फोकस भी है, लेकिन छत्तीसगढ़ को हम भूल जाते हैं। छत्तीसगढ़ की मैं बात करूँ तो नब्बे कुल सीटें हैं। वोटिंग परसेंट की मैं बात करूँ तो 45 प्रतिशत कांग्रेस पर और चवालीस प्रतिशत BJP पर है, अन्य ग्यारह प्रतिशत। यहाँ जो अन्य ग्यारह प्रतिशत है वो बहुत बड़ा खेल खेल सकते हैं, क्योंकि मार्जिन सिर्फ एक प्रतिशत और छत्तीसगढ़ में BJP कांग्रेस की सरकार है। क्या यहाँ पर भी बदलाव हो सकता है?
कांग्रेस का छत्तीसगढ़ में थोड़ा सा BJP की पोजीशन कमज़ोर नज़र आ रही है और जिस तरह से आंकड़े हमारे सामने हैं वहाँ पर आंकड़ों में ये है कि कांग्रेस से 45 से इक्यावन परसेंट इक्यावन सीटें जा सकती हैं और BJP 39 टू 45 और अन्य दो। अगर 39 आती है और कांग्रेस 45 पे तो गवर्नमेंट कांग्रेस की बनती है। और जहाँ तक अभी तक अनुमान लगाया जा सकता है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस मजबूत नज़र आएगी।
अच्छा, मध्य प्रदेश की हम बात करें तो कुछ जो पोल्स हैं ये BJP की गवर्नमेंट बनाते हुए नजर आ रहे हैं।
मुझे लगता नहीं वहाँ पर, बस थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि एकदम क्लियर कट गवर्नमेंट नहीं बनती नज़र, जोड़ तोड़ की बन जाए तो अलग बात है, पर अलग से ही कुछ देखना पड़ेगा। मगर वहाँ छत्तीसगढ़ में कमज़ोर है, BJP कमज़ोर है वहाँ पर।
ये जो एक परसेंट है क्या ये किसके पास जाएगा? ग्यारह प्रतिशत जो अन्य है वो किसके पास जा सकता है अगर एनालिस्ट किया जाए तो?
अन्य अन्य अगर सपा का नहीं है तो अन्य BJP की तरफ है।
हम्म।
अगर गठबंधन का कोई भी कोई भी गठबंधन का है तो वो कांग्रेस की तरफ जाएगा, जो गठबंधन का नहीं है वो BJP की तरफ जाएगा।
तो छत्तीसगढ़ में हम मान लें कि एक बार फिर से जो भूपेश बघेल है वही मुख्यमंत्री होंगे।
हाँ, उनका काम भी अच्छा है, मैं मतलब कैमरे पे बोल सकता हूँ कि उनका काम अच्छा है, लोगों से जुड़ाव है उनका, कनेक्ट उनका बहुत अच्छा है लोगों से, लोगों की सुनते हैं, समझते हैं और छत्तीसगढ़ के लिए मैं समझता हूँ बदलाव भी किया है, तो ऐसे व्यक्ति को वोट मिलना भी चाहिए।
हम्म। हम्म। राजस्थान में अशोक गहलोत को जादूगर कहा जाता है हमेशा से ही, और वो दिखा भी है।
जद
जितनी बार वसुंधरा राजे सीएम रही हैं राजस्थान की, उससे ज़्यादा बार अशोक गहलोत रहे हैं। तो ये क्या ये माना जाए कि वो जादूगर ऐसा कुछ जादू कायम करने वाला है, वो मैजिक, या फिर ईडी और सीबीआई जो
नहीं, अब अभी अब की बारी अब की बारी गहलोत साहब का जादू नहीं चलेगा। जनता इस बार समझ चुकी है और जनता को बदलाव चाहिए। तो इनके जो वादे थे, किसानों का वोट परसेंटेज बहुत ज़्यादा है और सी वोटर जो है वो किसानों में ही ज़्यादा है।
अच्छा, मुख्य वजह क्या हो सकती है? क्योंकि राजस्थान को लेकर जितने भी हम चर्चाएं करते हैं, सबसे ज़्यादा मुख्य वजह होती है एक तो ये कि महिलाओं के प्रति वहाँ पर अपराध बढ़ा है, किसानों के लिए आपने काम नहीं किया है, बेरोजगारी दूसरे नंबर पर है और महिलाओं के अपराध में नंबर वन पे है।
बिल्कुल। बेरोजगारी दर दूसरे नंबर पे है पूरे देश पूरे देश में। हम्म।
लेकिन कांग्रेस ये कहती है कि भले ही पहले नंबर पर अपराध को लेकर राजस्थान टॉप पर है, लेकिन राजस्थान में एफआईआर हर किसी की दर्ज होती है। क्या सिर्फ एफआईआर दर्ज करना ही इंसाफ हो जाता है?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। एफआईआर पे कार्रवाई होनी बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
एफआईआर तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट हो गई है आपकी, उसको एफआईआर को इतना सीरियसली लोग बना देते हैं, उसके बाद उसके उसके ऊपर कार्रवाई होनी बहुत ज़रूरी है। एफआईआर होना ज़रूरी नहीं है, उस पर कार्रवाई होनी बहुत ज़रूरी है। बट यस हाँ, अगर आप बोलेंगे कि वहाँ पर थोड़ा सा पुलिसिंग प्रोसेस अलग है, अगर उत्तर प्रदेश का देखें तो आपकी शिकायत जब होती है तो ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी बहुत जल्दी होते हैं, हर वहाँ पर नहीं होता है। वहाँ पर आपको अगर कोई थानादार अगर किसी थाने में पोस्ट हुआ है तो उसकी कम से कम पोस्टिंग साल डेढ़ साल दो साल की मानी जाती है, जो कि एक आदमी को आपने अच्छे से जमा दिया, भ्रष्टाचार इसीलिए बढ़ता है। आपको उत्तर प्रदेश का मॉडल यहाँ लेना चाहिए, जहाँ आपकी शिकायत हुई आपको तुरंत हटा दिया जाएगा, वो आप किसी भी लेवल पे हो, आप सिपाही हो तो, आप थानेदार हो तो, आप कप्तान हो तो, आप डीएम हो तो। तो समझिए कि आपको आपके अंदर वो डर होना बहुत ज़रूरी है। राजस्थान के अंदर आप अगर ये देखेंगे तो ये डर नहीं है, वहाँ पर पोस्टिंग बहुत लिमिटेड तरीके से होती है, मतलब एक एसपी भी दो दो तीन तीन साल ज़िले में रहता है। यहाँ पर आपको तीन महीने का ठिकाना नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर, इसीलिए उत्तर प्रदेश में शासन बहुत अच्छे से चल रहा है और आपराधिक वो घटनाएं कम हुई है।
राजस्थान का मैं जिक्र करूं, जब आप वहां ग्राउंड ज़ीरो पर जाएंगे और लोगों से बातचीत करेंगे तो वहां एक जातिगत फैक्टर सबसे ज़्यादा नज़र आता है। अशोक गहलोत को लेकर जब पूछा गया तो उनके काम को लेकर किसी ने बात नहीं की। अशोक गहलोत एक अच्छे इंसान है, अशोक गहलोत ने काम किया है, भले ही उन्होंने काम ना किया हो, लेकिन वो जातिगत फैक्टर जब आ जाता है तो वो दिखाई देता है कि हाँ उन्होंने काम किया है। और फिर वो रियासत पे जो सियासत हो रही है उस तरफ, BJP की तरफ, चाहे वो बात कर ले वसुंधरा राजे की बात कर ले हम, वहाँ लोग पीछे हट जाते हैं। जो दूसरे मतलब जो अपर कास्ट लोग जो हैं वो तो उनकी साइड लेते हैं, लेकिन जो और नीचे कास्ट आ जाती है तो फिर वो बढ़ जाते हैं।
यही यही काजोल, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि ये नेताओं की जो आदत है कास्टिज्म में बांट देना। और अगर हम इस इसी चीज़ को अगर हम बात करते, शिक्षा के ऊपर बात करते, आपने अगर लोगों को शिक्षित करने के ऊपर ध्यान देते तो शायद ये कास्टिज्म बहुत पीछे रह जाता। तो ये जब तक लोगों के अंदर ये धारणाएं नहीं आएंगी, ये सोच नहीं आएगा कि हमें सब कुछ मत दो, हमें शिक्षा दो। शिक्षा अगर दोगे तो राइट सरकार भी चुनोगे, राइट वोट भी पड़ेगा, और आप ये समझते हो कि उन्हीं उन्हीं लोगों में से शिक्षित होकर लोग राजनीति में भी आएंगे। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि जब तक आप शिक्षा की बात नहीं करोगे, कास्टिज्म पे बात होती रहेगी और लोग इसी तरह से आपको बांटते रहेंगे और आपका शोषण भी इसी कास्टिज्म के तौर पे होता रहेगा।
मैनिफेस्टो का जिक्र हम लगातार करें, मैनिफेस्टो सबसे ज़्यादा जो अहम रोल है वो निभाता है अगली सरकार चुनने में, किसकी सरकार होगी। अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं तो हम BJP कह रही है कि शिवराज सिंह चौहान ने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया, बहुत सारी योजनाएं लेके आए, लेके भी आए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि नहीं लेके आए हैं। लेकिन ऐसी क्या वजह है कि जब ओपिनियन पोल्स में BJP को कांग्रेस से नीचे दिखाया जा रहा है, क्या हो सकता है कुछ ऐसा जो लोगों को नापसंद आ रहा हो?
आ, देखो, किसी न किसी के आदमी की कार्यशैली होती है, एक विवेक होता है हर इंसान का, और मुख्यमंत्री रहने पे आपके डिसीजन कितने फास्ट और कितने आपके लोगों के प्रति हैं वो बहुत मायने रखता है। देखो, आम आदमी को ना इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी सड़क कैसे है, क्या, मतलब मैं बोलूँ आम आदमी को फ़र्क पड़ता है उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी उसकी कैसी होगी, उसको अगर उसके साथ कोई घटना हो जाए तो उस पर एक्शन कितनी जल्दी हो रहा है, इन चीज़ों से बहुत फ़र्क पड़ता है। उसकी दूध की, राशन की, ये प्रॉब्लम्स सॉल्व हों, सस्ता मिले, ये इन चीज़ों से उसके स्कूल का व्यवस्था ठीक हो, अस्पताल में एडमिशन जल्दी हो, कोई परेशानी आ जाए, उन इन चीज़ों से आम आदमी को फ़र्क पड़ता है। आम आदमी को इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनकी सोच वहाँ तक है ही नहीं, आपने वहाँ तक शिक्षित ही नहीं किया उन लोगों को कि इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। तो ये ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो आपने किस तरह से अपनी जनता को एजुकेट किया है, एजुकेशन, मैं फिर बोलूँगा एजुकेशन मस्त थी, जो ये लोग नहीं करना चाहते हैं। ये आज मैं गर्व से कह सकता हूँ, हम उत्तर प्रदेश में बैठे हैं और उत्तर प्रदेश के अंदर ये कमी दूर हुई है। आज उत्तर प्रदेश के अंदर आप, आप फिल्म सिटी भी आप नोएडा में आते हुए देख रहे हैं, जो कि बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। एयरपोर्ट भी आप आते हुए देख रहे हैं, और इसी तरह से आप रेल भी देख रहे हैं। आपने रेल भी देखी कि अंतर्राज्यीय रेल भी अभी उद्घाटन हुआ है। और इसी तरह से आपके हाईवे जितने यूपी के अंदर और जितने मेडिकल कॉलेज यूपी के अंदर आ रहे हैं, तो इन चीज़ों से लोगों को, आम आदमी को फ़र्क पड़ता है। तो ये हम्म।
पांच राज्य तय कर सकते हैं लोकसभा चुनाव की, क्योंकि बड़े राज्य हैं, बड़ी लोकसभा सीटें यहाँ पर हैं, हालांकि हम विधानसभा चुनाव का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन जिस हिसाब से ओपिनियन पोल्स नज़र आ रहे हैं पांचों राज्य के, क्या वाकई जो दावे कांग्रेस कर रही है कि पांचों राज्यों में हम पूरी तरह से क्लीन चिट करने वाले हैं, इसमें सच्चाई है या BJP कुछ तो ऐसा करेगी कि हाँ इन राज्यों को किसी भी तरह से बचा लिया जाए, चाहे वो राजस्थान हो चाहे वो मध्य प्रदेश हो।
देखिए, BJP इस टाइम BJP इस टाइम दो जगह पे फोकस कर रही है, राजस्थान और एमपी, जहाँ सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें हैं।
हम्म।
अब तेलंगाना में कि, कितने हैं लोकसभा की सीटें, वो आप एक बार चेक कर लीजिए, मुझे अभी एग्जैक्ट ध्यान नहीं है। इसी तरह से मिजोरम भी छोटी स्टेट्स हैं, अगर BJP इनको लूज़ भी करती है तो वो सेंट्रल में अपनी गवर्नमेंट बना लेगी।
तेलंगाना और जब हम मिजोरम का जिक्र करते हैं तो हमें वो सेवन सिस्टर्स याद आ जाती हैं और उसमें मणिपुर भी आता है, तो वहाँ फिर BJP की सिचुएशन डाउन है।
बिल्कुल, मणिपुर भी आता है। मणिपुर में मणिपुर में लोकसभा की एक सीट है, आप सोचिए, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि मणिपुर के लोगों के लिए ये बड़ा भेदभाव है वहाँ के लोगों के लिए, मणिपुर के एक सीट है इसलिए आपने ध्यान नहीं दिया।
लेकिन BJP का तो ये दावा है ना कि हम सीट पर नहीं, हम जनता के लिए काम करते हैं, तो वो नेगेटिव जाएगा क्या?
वही मैं बोल रहा हूँ, अगर ये नेगेटिव जाएगा, बिल्कुल जाएगा, और BJP वहाँ पर हारेगी भी इस बार, ये बहुत क्लियर है। देखिए घटनाएं घटी हैं, इतने लोगों के साथ अन्याय हुआ है और घर के घर बर्बाद हुए हैं, तो इस पर लेट से एक्शन हुआ, रिएक्शन बहुत लेट दिया गया इस पर, तो ये इसका फ़र्क पड़ेगा। पर मैं वोटर पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ और मैं लोकसभा की सीटों के हिसाब से बोलूँ तो बड़े राज्यों पर ज़्यादा फोकस होगा BJP का, और ये मध्य प्रदेश और राजस्थान के ऊपर बड़ा फोकस होगा, और उत्तर प्रदेश, ये ये डिसाइडिंग है कि लोकसभा में कौन आके बनने वाला है, किसकी सरकार बनने वाली है। ये छोटे छोटे स्टेट, मैंने बोला पहले भी एक प्रोग्राम में बोला था कि छोटे स्टेट्स में BJP इतना ध्यान नहीं देगी क्योंकि उनको कि छोटे स्टेट में एनर्जी अभी नहीं लगाएगी, जो कि लगानी चाहिए थी बट लगा नहीं लगाएगी।
बेसिकली ये, ये है कि लोकसभा के हिसाब से ही BJP सोच रही है।
अभी तो फिलहाल यही है, लोकसभा के हिसाब से ही BJP सोच रही है।
हम्म।
अगर ये दो जगह पॉजिटिव सोच के साथ इनकी सरकार बनती है राजस्थान और मध्य प्रदेश में, तो आप ये समझ लिए कि इनकी स्थिति बहुत मजबूत होगी। और जैसे कि मैंने कल भी एक प्रोग्राम में आपसे कहा था, जनवरी में स्थिति बदलेगी, बदलाव आएगा और बहुत मैसिव बदलाव आने वाला है। जनवरी में आप लोगों के अंदर एक भावनाएं और अलग से आप देखोगे, आप कई ज्योतिष से भी अगर आप पूछोगे तो वो भी आपको जनवरी के बाद ग्रह से नक्षत्र में चेंज बताएंगे।
तो जनवरी का जिक्र लगातार आप कर रहे हैं, कल चर्चा में इसी बात का जिक्र हुआ जिसको लेकर कांग्रेस प्रवक्ता एक सवाल पूछते हैं मुझसे कि आपको पता भी है कि राम मंदिर का ताला किसने खुलवाया था? जिक्र कर रहे थे वो राजीव गांधी जी का। तो क्या इससे भी कोई फर्क पड़ेगा जिस तरह से कांग्रेस सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर रही है?
देखिए, बिल्कुल मैं बोलूँ कि उन्होंने सवाल तो ठीक पूछा आपसे कि राम मंदिर का ताला किसने खुलवाया था, बोलते उन्होंने उस चीज़ की पैरवी नहीं करी आगे चल के। अब ये सोचिए कि अगर वो उस चीज़ को करते, उस राम मंदिर को लेके आगे भी स्टैंड लेते, कांग्रेस ने अगेंस्ट में, आप ये समझ लो वकील भी अगेंस्ट में खड़े करे थे कि राम मंदिर का निर्णय को लेके, और ये चीज़ें उनको भी समझ में आती होगी। वो हा हुल्ला करना और ये सब करना वो प्रवक्ताओं का काम हो गया आजकल कि कुछ नहीं तो खेल बिगाड़ दो दोबारा से खेलेंगे टाइप से वाला, बच्चों वाला स्थिति है इनकी आज की। पर राम मंदिर पूरी दुनिया जानती है कि किसने इसको इनिशिएट किया, कैसे मंदिर बना और क्या हुआ, ये पूरी दुनिया जानती है। और इसको किस तरह से इन लोगों ने आज 22 जनवरी की डेट तारीख मैं बताऊंगा वाली कहानी भी हुई। इन इनका विपक्षियों का हमेशा से रहा था कि राम मंदिर तो बनाएंगे पर तारीख नहीं बताएंगे। उन्होंने कहा राम मंदिर भी बनाएंगे और तारीख भी बताएंगे, तो तारीख भी उन्होंने बता दी। और 22 जनवरी के से पहले से ही एक लहर आपकी जब शुरू होगी और हर घर माटी से वैसे ही ऑलरेडी शुरू हो चुका है। आप इस चीज़ को समझिए कि हर घर माटी, हर घर से एक एक चुटकी जो माटी ली जा रही है, वो अपने आप में एक चेंज आ रहा है। और इसी तरह से BJP के कुछ जो BJP के पीछे आरएसएस जो काम करती है ना, वो इंसान को इंसान से जोड़ देती है, उसको देशभक्ति याद दिला देती है और देश में एक दूसरे के प्रति प्यार प्रेम का उनका कभी नहीं रहता कि सीधा कि आप पार्टी को सपोर्ट करो या कुछ करो, वो ऑटोमेटिक कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह की कुछ भावनाएं उनके अंदर, तो मैं बोल रहा हूँ जनवरी में आप नक्षत्र भी चेक कर लीजिएगा, बिल्कुल बदले हुए नजर आएंगे आपको।
तो ये कहा जा सकता है कि पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसका गुणा गणित या फिर फैसला करना भी तो जल्दबाजी होगी, लेकिन फोकस सबसे ज़्यादा लोकसभा चुनाव पर भाजपा कर रही है, लेकिन कांग्रेस इन स्टेट्स को भी भुनाने की पुरजोर कोशिश कर रही है। खैर, जब वोटिंग होगी और जब रिजल्ट आएंगे दिसंबर में, तीन दिसंबर को, तब हमें पता चलेगा कि पांच राज्यों में किसने सरकार बनाई है और किसने नहीं। तब तक आप भी अपने कमेंट्स दीजिए हमें और बताइए कि किसकी सरकार, आप क्या चाहते हैं, किस तरह का बदलाव होना चाहिए, क्यों होना चाहिए मैनिफेस्टो में, क्योंकि आप जनता हैं, आपको पता है कि मैनिफेस्टो में जो वादे किए गए थे वो कितने पूरे हुए हैं, क्योंकि आपका comment हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी, तब तक आप अपने वोट को अपना संजोए रखें, सबको सुने, सबको करें। राजस्थान और एमपी से हम बिल्कुल क्लियर कह रहे हैं, अपने एक वोट की ताकत को समझें और एक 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 से ही आप समझ सकते हैं, सरकार चुन सकते हैं। तो अपने वोट को बहुत सोच समझ के दीजिएगा। तब तक हम, जब तक ये आपके वोटर नहीं हो, हम आपको रोज़ अपडेट कुछ ना कुछ आपके क्षेत्र की देते रहेंगे। तब तक आप रखें अपना ध्यान, सोच समझ के दें वोट और सबको सुने ज़रूर।